तो Hlo friend, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे एंड अपने अपने एग्जाम की तैयारी कर रहे होंगे। और फ्रेंड, आज हम लोग class 10th math chapter 2 जिसका नाम polynomials है, उसके exercise 2.2 को हम लोग देख रहे हैं। एंड क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा क्वेश्चन को हम लोग देख चुके थे। एंड इस वीडियो में आज हम छठे नंबर क्वेश्चन की बात करेंगे। इसको देखेंगे किस तरह हम लोग हल करते हैं, ठीक है। तो वीडियो के लास्ट तक बने रहें और इसको देखें किस तरह हम लोग हल करते हैं। तो देखिए छठे नंबर क्वेश्चन क्या है, क्या कहते हैं। छठा नंबर क्वेश्चन जो है वो कुछ यूँ है, 3x² minus x minus 4, ठीक है। इसका कहता है हमको जीरोस ऑफ क्वाड्रेटिक polynomial, इसका जीरो से निकालना है एंड इसका जीरो एंड कोएफिशिएंट के बीच में रिलेशन से निकालना है, ठीक है। तो इसके बारे में हम पहले बता चुके हैं किस तरह बनाएंगे। तो चलिए देखिए सोल्यूशंस किस तरह करते हैं। तो सोल्यूशंस let मान लेते हैं 3x² minus x minus 4 is equal to 0। Okay, now अब लिखेंगे आफ्टर, हम पहले बताए इसको क्या करना है, तो लिखेंगे आफ्टर एक्सपेंडिंग। अगर राइटिंग समझना है तो माफ़ करिएगा, हम बोल बोल के लिख रहे हैं, ठीक है। आफ्टर एक्सपेंडिंग मिडिल टर्म, क्या मिडिल टर्म, ठीक है। मिडिल टर्म्स को, मिडिल टर्म क्या है मेरा x है। तो इसके बारे में पहले हम बता चुके हैं इसको किस तरह हल करेंगे। इसको हल करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, इसको हल करने के लिए हम a और c को पहले गुणा करते हैं, ठीक है। मतलब कि जो मेरा जनरल फॉर्म होता है क्वाड्रेटिक polynomials का, वो होता है ax² plus bx plus c। तो मेरा जो a है ये क्या हो जाएगा, इसका x² का कोएफिशिएंट होता है a, और x का जो कोएफिशिएंट होता है वो होता है b, and c जो होता है वो कांस्टेंट होता है। तो इसी बेस पे हमको ये क्वेश्चन दिया गया, इसको कहता है हमको इसको जीरोज ऑफ क्वाड्रेटिक polynomial से निकालने के लिए, ठीक है। तो देखिए क्वाड्रेटिक polynomial से जीरो से निकालना है तो हम पहले बताए इसको, मतलब मिडिल टर्म को तोड़ने के लिए हमको क्या करना पड़ता है, इसको इस a को और इस c को पहले हम क्या करना है, गुना करना है। तो देखिए यहाँ पे हम थोड़ा रफ करते हैं, ठीक है। ये रफ हुआ मेरा 3 गुना 4 is equal to, इसको गुना करेंगे तो क्या होगा, इसको गुना करेंगे तो 4 तिया 12, 12 है ना। अब इस टर्म को, मिडिल टर्म को हमको इस तरह तोड़ना है, मतलब इस तरह इसको तोड़ देना है कि गुना करके मेरा कितना आवे, 12 आए, एंड घटा या जोड़ करके माइनस एक्स आना चाहिए, मतलब -1 आना चाहिए। तो अब थोड़ा सा कंसेप्ट लगाइए, आप बताइए कि इस 12 को, I mean इस x square x sorry minus x को किस तरह तोड़ेंगे जो गुना करे तो 12 आए एंड घटाए या जोड़े तो -1 आए। थोड़ा सा दिमाग लगाइए, समझ में नहीं आया? चलिए देखिए, अगर हम इस 12 को अगर हम 4 गुना 3 से घटाए तो गुना करें तो 12 ही आता है, या फिर आप 3 गुना 4 करें तो भी 12 ही आता। तो क्यों ना हम इसी वर्ड को इस बीच में डाल दें, मेरा काम होगा। देखिए कैसे, इसको क्या करेंगे, ठीक है। देखिए अगर हम इस 3x तो पहले जो 3x square जो कहते हो, इसको छेड़छाड़ नहीं करना। इस माइनस एक्स के जगह पर हम क्या करेंगे, माइनस 3x तो प्लस ले लेते हैं, ठीक है, plus 3x minus 4x minus 4 is equal to 0। समझ में आया क्या? अब 3 को, इस 3 को अगर हम गुना करते हैं 4 से तो मेरा 12 आता है, आता है ना। अगर 3 को 4 से घटाते तो कितना आता है रे बुआ, -1 तो आता है ना। तो मेरा क्या चाहिए, -1 ही चाहिए ना। तो इसी तरह से 3 को अगर 4 से घटाएंगे तो -1 आएगा, तो ये पॉइंट मेरा पुड़ जाता है ना। अब गुना करने पर भी 12 आ जाता है तो मेरा काम हो जाता है, है कि नहीं। तो इसी तरीके से अब क्या करेंगे, इस दोनों का हम क्या करेंगे, जोड़ा बनाएंगे और इस दोनों का जोड़ा बनाएंगे। इस दोनों में से कॉमन क्या आएगा, इस दोनों में से कॉमन देखो तो यहाँ पे 3 तो दोनों 3 तो आ ही रहा है, एंड इसमें भी x है, इसमें भी एक्स स्क्वायर है, तो इसमें x ले लेंगे कॉमन। तो यहाँ पे 3 खिंचा गया तो कुछ नहीं बचा, और यहाँ पे x x square में से एक x खिंचा गया तो बाहर आया तो x है कि नहीं। एंड यहाँ 3 भी खिंचा गया, x भी खिंचा गया, बचा 1, तो प्लस 1, ओके। एंड यहाँ देखो ये माइनस है तो माइनस लिखेंगे। अब इसमें से क्या कॉमन ले सकते हो, तो यहाँ पे 4 है, इसमें भी 4 है, तो यहाँ पे 4 कॉमन लिए। एंड यहाँ पे x इसलिए नहीं लिए कि इसके साथ x नहीं है, ठीक है, तो ये x जो कहते हो, ओके। एंड ये माइनस भी कॉमन खिंचा गया, देखो ना ये माइनस भी कॉमन हो गया, तो इस माइनस को कॉमन लिए तो क्या हुआ, प्लस हो गया, एंड 4 खिंचा गया तो 1 is equal to 0, है ना। तो आप क्या लिखेंगे, इस दोनों को में से किसी एक को लिखना है, ओके, एंड ये लिखना है। तो पहले लिखेंगे 3x और माइनस 4, इसको लिखने के बाद हमें क्या करना है, हमें इस दोनों में से किसी एक को लिख लेना है, तो दोनों तो सेम ही है, तो x plus 1 is equal to 0, okay. अब आगे देखिए क्या करना है, अब आगे क्या करेंगे कि इस यहाँ पे दो साइड बांटते हैं, एक होता है 3x minus 4 is equal to 0 हो गया, एक हुआ x plus 1 is equal to 0। तो इसको क्या करेंगे, माइनस 4 को उधर भेजो, I mean बोले तो बराबर को इस तरफ, तो 3x is equal to 4। अब ये x को अकेला करेंगे तो 4 के नीचे कहाँ चला जाएगा, 3 नीचे आ जाएगा, है कि नहीं। एंड इस x को भी अकेला अकेला तो है ही ऑलरेडी, इस प्लस 1 को उधर भेजो तो माइनस 1, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर जो आया मेरा, तो यहाँ लिखेंगे the zeros of, इधर उधर की ध्यान आती है इस पर ध्यान मत दे, तो the zeros of 3x square minus x minus 4 are 4 डिवाइडेड बाई 3 एक आया, और एक शून्य जो आया 0 जो आया -1 आया, ठीक है। तो ये मेरा 2 निकल गया मेरा जीरोज ऑफ क्वाड्रेटिक polynomials, ठीक है। नाउ अब हमको क्या निकालना है, अब हमको निकालना है relations between zero and coefficient. तो इसके पहले हम पहले इस वीडियो में बता चुके हैं इसको किस तरह बनाना है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे नीचे बना के इधर बना, इस साइड बना देते हैं, ठीक है। थोड़ा ध्यान दीजिएगा यहाँ पे। तो नाउ हम जानते हैं, we know that, okay, we know that क्या जानते हैं, alpha plus beta equal to minus b divided by a and alpha into beta is equal to c divided by a, जानते हैं ना। तो अब b का मान यहाँ पे क्या है बोले, तो b का मान यहाँ से देखिए ये क्या हुआ, b है ना, ये है ना, x का जो कोफिशिएंट होता है वो b होता है। x का कोफिशिएंट कितना है, -1, तो यहाँ लिखेंगे माइनस ऑलरेडी है ये -1 डिवाइडेड बाय ए का coefficient, I mean x square का कोफिशिएंट जो होता है वो ए होता है, होता है कि नहीं, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट ए होता है। तो ए कितना है बोले 3, चलिए तो ये माइनस माइनस प्लस, तो 1 डिवाइडेड बाय 3 एंड इसका अल्फा इंटू बीटा देख ले, सी क्या होता है, कांस्टेंट होता है, तो सी क्या -4, तो -4, ए क्या है, अब ए एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट तो कितना है 3 3, तो इस दोनों का ये भी आंसर निकालना था रिलेशंस बिटवीन कोफिशिएंट के बीच में, और यहाँ पे जो मेरा निकालना था जीरोज ऑफ क्वाड्रेटिक polynomials का ये भी आंसर, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग 6 नंबर क्वेश्चंस को देखें। पहला का 6 नंबर क्वेश्चन को इसी तरह हल करते हैं, अगर नोटिस करना है तो इसको नोटिस कर लें। एंड अब हम लोग अगले क्लास में बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 2 की, जो किस तरह हम लोग हल करते हैं, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं हम लोग अगले क्लास में।